दोस्तो एक अधिवक्ता अपने घ्ञान और मेनत के बल पर अपने परिवार का जीवन या अपन तो आसानी से कर लेता है परंथू एक अधिवक्ता कितना भी गरीब क्यों न हो उसे सरकारी योजनाओं का लाब नहीं मिल पाता है क्योंकि वह वकील है ऐसे में जब उसके परिवार का कोई सदस से गंभीर बीमार होता है तो उसके पास सही से इलाज कराने के लिए पैसे भी नहीं होते हैं इसी समस्या को देखते हुए भारत में वकीलों की सबसे बड़ी संस्ता BCI अर्थाथ बार काउंसिल आफ इंडिया दोरा वकीलों को फ्री हेल्थ एंसुरेंस देने की प्रोसेस स्टार्ट की गई है इसलिए आज के वीडियो में बार काउंसिल आफ इंडिया द्वारा वकीलों से सम्बंदित हेल्थ एंसोरेंस की स्कीम की लेटेस्ट अपडेट जानेंगे उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी प्रकार के लीगल अपडेट्स, लीगल जॉब्स और AIB एक्जाम सम्बंदि सभी अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं और BCI अर्थाद Bar Council of India द्वारा सभी वकीलों के लिए आए Medical Insurance Scheme के अपडेट को जान लेते हैं तो दोस्तो BCI अर्थाद Bar Council of India द्वारा भारत में रजिस्टर्ड सभी वकीलों के लिए जल्दी ही Medical Insurance की सुविदा उपलब्द कराने जा रही है वो भी विल्कुल फ्री में तो दोस्तो Medical Insurance को Health Insurance के नाम से भी जानते हैं इसी स्कीम को implement करने के लिए Bar Council of India द्वारा भारत के सभी State Bar Councils को लिटर लिख करके सभी registered advocates का record कुछ point wise मांगा गया है तो points क्या है उन्हें जानेंगे सबसे पहले name of the advocate, gender क्या है, enrollment number क्या है, date of enrollment क्या है और date of birth क्या है वो भी age breaking में, means कितने लोगों की age 21 से 25 है, कितने लोगों की age 26 से लेके 30 years है और इसी तरीके आगे age तिल 75 years तक के, means 75 years age तक के जो advocates होंगे, उनको यहाँ पर health insurance की सुविता दी जाएगी तो दोस्तो इस scheme को जो भी implement किया जा रहा है, तो यह एक बहुत ही अच्छी बात है तो दोस्तो यह जो record आएगा, इस record को state bar council दोरा जो भेजने की last date थी, वो 23rd मई 2023 थी means BCI के पास advocates का record पहुँच चुका है, तो दोस्तो भारत के सभी advocates का जो data है प्राप्त होने के बाद अब BCI बहुत सी insurance companies के साथ tie up करने के लिए संपर्क कर रही है, जिससे की सभी advocates को insurance की सुविदा दी जा सके, जिससे की जो भी सुविदा है, सब तक पहुँचे और जो hospitals हैं, उसमें अच्छी अच्छ हों तो दोस्तो इंसुरेंस companies के साथ tie up होने के बाद, जल्दी BCI इस योजना की सुरुआत कर सकती है, बहुत बहुत धन्यवाद